हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? सो गाइस, वीडियो में हम d and f block elements के क्वेश्चंस कर रहे हैं जो कि JEE Main January 2024 में आए गए थे। और ये जो क्वेश्चंस है गाइस मैं थ्री पार्ट्स में कराऊंगा और ये फर्स्ट पार्ट है। ओके, सो फिलहाल अगर आपको और चैप्टर्स के वगैरह देखने हैं तो आप Playlist सेक्शन में देखिए, और Chapterwise और ईयर वाइज सब कुछ मैंने Playlist ऑलरेडी बनाई हुई है। सो उसमें अगर आपको कुछ देखना है Chapterwise से रिलेटेड जो भी मेरा कंटेंट है वो आप उसमें देख सकते हैं। सो फिलहाल इसमें हम स्टार्ट करते हैं। The transition metal having highest third ionization enthalpy is. Now देखिए, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए गाइस आयनाइजेशन एंथैल्पी क्या होती है। थर्ड फर्स्ट सेकंड तो बात की बात है। देखिए आयनाइजेशन एंथैल्पी क्या है कि जो एनर्जी रिक्वायर होती है किसी इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने के लिए। ना फॉर एग्जांपल जैसे सी आर है, उसमें एक इलेक्ट्रॉन में अगर रिलीज निकाल देता हूँ तो ये सी आर प्लस आ जाएगा, तो ये होगी आयनाइजेशन एंथैल्पी। तो अगर पहला आप इलेक्ट्रॉन निकालते हो तो उसको फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी बोल देते हैं, सेकेंड इलेक्ट्रॉन निकालते हो तो उसको फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी बोल देते हैं, और अगर थर्ड भी लगा देते हो तो उसको थर्ड आयनाइजेशन एंथैल्पी। तो अब तक आपको ये समझ में आ गया होगा। इसमें बेसिकली जो फॉर एग्जांपल सी टू प्लस से सी थ्री प्लस में किसमें आयनाइजेशन एंथैल्पी सबसे ज्यादा रिक्वायर्ड होगी वो पूछा गया। एनर्जी जितनी ज्यादा रिक्वायर्ड होती है उसका मतलब है कि कितना टफ है उस इलेक्ट्रॉन को निकालना। ओके, समझ में आया? अब अगर इन सब में मैं इसके अकॉर्डिंग अगर इनके जो टू प्लस आयंस है इनके इलेक्ट्रॉन के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लूं, जो भी आउटरमोस्ट शेल वाले लिख दिए मैंने, है ना। अब इन सब में आपको अगर किसी में एक इलेक्ट्रॉन ज्यादा निकालना है वो देखना है। और इसमें देखिए डी में जो मैक्सिमम टेन इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं तो हाफ फील्ड के लिए वन टू थ्री फोर होते हैं, फाइव, तो इसमें फोर हो गए। अगर आप इसमें देखेंगे तो ये जो एम एन टू प्लस है वो एग्जैक्टली हाफ फील्ड है। एम you know कि जो हाफ फील्ड ऑर्बिटल होता है, जो ये शेल होते हैं सब शेल, वो बहुत स्टेबल होता है, half filled and full filled. अब ये थ्री डी थ्री है, ये भी इतना नहीं है, वन टू थ्री है, सिमिलरली थ्री d six, correct. So इसमें आपको क्या हो गया कि जो हाफ फील्ड है यानी एम एन टू प्लस, अब ये क्योंकि हाफ फील्ड है इसमें एक इलेक्ट्रॉन निकालना बहुत ज्यादा टफ होगा in comparison to other three, समझ में आया? सो ये जो हाफ फील्ड है इसी की वजह से जो ऑप्शन नंबर टू है यानी M N is your correct answer. Next question देखते हैं। Given below are two statements, so assertion and reason type के क्वेश्चंस हैं। सो पहला है, in aqueous solutions Cr2+ is reducing while Mn3+ is oxidizing in nature. देखिए गाइस, इसमें है ना इन टाइप के क्वेश्चंस को आप दो तीन तरीके से कर सकते हो। देखिए या तो आप एक काम करें, अगर मैं आपको ध्यान दें, ये जो तीन है यानी जैसे सी आर का रिडक्शन पोटेंशियल आप देख लेते हैं, सी आर टू प्लस से फॉर थ्री प्लस से For example C R two plus, ठीक है, एक इसका एम एन थ्री प्लस से एम एन टू प्लस, इसका मैं आगे रीजन भी समझाऊँगा आपको, लेकिन मैं आपको एक तरीका बता रहा हूँ, एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आया तो इन तीन पर आता है, जैसे सी आर थ्री प्लस से इसका रिडक्शन पोटेंशियल, मैग्नीज का, ओके, एंड सिमिलरली आयरन का, ये तीन हैं जो रिपीटेटिवली पूछे जाते हैं। अब इसका देखिए रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यूज क्या होती है, जो सी आर थ्री प्लस में रिडक्शन पोटेंशियल की बात कर रहा हूँ, minus zero point four one V volts, जो एम एन थ्री प्लस है इसका plus one point five seven volts, ठीक है, एंड अगेन जो एफ ई है इसका I think plus point seven seven volts होता है, ठीक है। तो अब इसमें अगर ये आपको पता है तो वेल एंड गुड, बहुत बढ़िया हो जाएगा, नहीं तो इसके अलावा तो एक फिर टेक्स्ट बुक सॉल्यूशन होता है इसका, जो आपको वैसे पता है तो अगेन वही वाली बात हो जाती है। तो मैं पहले इसके अकॉर्डिंग समझा देता हूँ फिर बताता हूँ। अब देखिए we know guys कि अब एक्वस सॉल्यूशन बोला है तो यानी हाइड्रोजन और एच टू ओ वाला हिसाब हो गया। अब इसमें देखिए we know जो रिडक्शन पोटेंशियल होता है वो हाइड्रोजन, करेक्ट, वो क्या होता है, वो जीरो होता है स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल। अब क्या होता है इसके ऊपर जब पॉजिटिव वैल्यूज आती है रिडक्शन पोटेंशियल की और इसके नीचे नेगेटिव वैल्यूज आती है रिडक्शन पोटेंशियल की, ओके। अब मतलब ऊपर जितना पॉजिटिव रिडक्शन उतना उसका मतलब उतना इजीली रिडक्शन होता जाएगा, करेक्ट। अगर यहाँ है कोई और यहाँ है तो ये ज्यादा इजीली रिडक्शन हो जाएगा इसका। सिमिलरली जैसे आप नीचे जाते हो तो ऑक्सीडाइजेशन, ऑक्सीडेशन बेसिकली इजी होता जाता है। नाउ जिसका रिडक्शन होता है वो act as a oxidising agent, यानी यहाँ से ऊपर जाओगे आप तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की बिहेवियर जो कैपेबिलिटी है वो इंक्रीज होती रहती है। एंड सिमिलरली यहाँ से नीचे जाओगे तो रिड्यूसिंग एजेंट होने की कैपेबिलिटी बढ़ती जाती है, करेक्ट, समझ में आया? यानी ओवरऑल अगर मैं नीचे से नेगेटिव से पॉजिटिव के ऊपर ऊपर जा रहा हूँ तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की अच्छी, और ऊपर से नीचे जा रहा हूँ तो रिड्यूसिंग एजेंट की। तो अगर आप इनको रिडक्शन पोटेंशियल को ऑर्डर में लिख लो तो सबसे पहले तो 1.57 हो गया, ठीक है, फिर 0.77 हो गया एंड फिर माइनस पॉइंट फोर वन भी हो गया। मैं आपको कंसेप्ट बता रहा हूँ, अगर एक आध वैल्यू थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो जाए एक बार देख लेना आप इसको कंफर्म है ना, वैसे यही होती है। तो इसमें आपको क्या हो गया, सबसे अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट तो ये हो गया यानी एम एन, उसके बाद 0.7 ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया यानी ये 0.77 यानी एफ ई, एंड then ये, या मैं ये कहूँ ऊपर से ऑक्सीडाइजिंग ऊपर से नीचे जाओगे तो सबसे अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट तो आपका ये हो गया सी आर, राइट, फिर ये एंड फिर ये, समझ आया? तो वैसे भी आपका इसके अकॉर्डिंग क्या हो गया कि जो, uh, C R two plus is reducing while M N two three plus is oxidising in nature because of their, uh, reduction potential. ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है। अब तो ये तो हो गया, आपको याद होने चाहिए गाइस कंसेप्ट। इसका जो सॉल्यूशन है वो थोड़ा टेक्स्ट बुक टाइप का है, आप थोड़ा ध्यान रख लीजिए, है ना। तो देखिए होता क्या है, अ, जैसे आप, अ, for example, अ, C R two plus है और इससे हम सी आर थ्री प्लस की तरफ जा रहे हैं या वापस आ रहे हैं ऐसे, तो इसका डी फोर का कॉन्फ़िगरेशन होता है, करेक्ट, और थ्री थ्री प्लस एक इलेक्ट्रॉन होगा थ्री डी थ्री।
सिमिलरली जब आप मैग्नी इसका मैग्नीज की बात करते हो तो एम एन टू प्लस और एम एन थ्री प्लस, तो ये क्या हो गया d five and again this is d four. Okay, so अब देखिए डी फोर में अब डी थ्री में जा रहा है, तो इसमें क्या होता है बेसिकली जो डी थ्री है इज मोर स्टेबल। अब कैसे इन मोर स्टेबल होता है, अब मैं देखिए, अब मैं समझिए, जैसे डी थ्री होता है इसमें क्या होता है कि ये ब्रेक हो जाता है T two G and E G में, आपने कोऑर्डिनेशन Chemistry में पढ़ा होगा, ठीक है। अब T two G and E G, तो अब क्या होता है जो थ्री इलेक्ट्रॉन्स है वन टू थ्री यहां बढ़ जाता है। तो अब क्या होता है कि जो रीजन है कि because of the half filled T two G orbital in case of C R three plus, ये जो क्या है ये मोर स्टेबल होता है, समझ में आया? ठीक है। अब क्योंकि ये मोर स्टेबल है तो जो सी आर टू प्लस है इजीली इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देगा, ठीक है, और सी आर थ्री प्लस में आ जाएगा। इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है तो मतलब किसी को रिड्यूस कर रहा है, समझ में आया? इसमें देखोगे तो अगेन जब एम एन के केस में क्या हो जाएगा, देखिए डी फाइव, इसमें जो एम एन थ्री प्लस है अगेन वो इतना स्टेबल नहीं है, क्यों? क्योंकि डी फोर में है, और इसमें क्या है डी फाइव, ये जो अपना सिंपल वाला कंसेप्ट होता है, ठीक है, वन टू थ्री फोर फाइव, और T two G and E two G में भी अगर इसको आप डिवाइड करते हो तो वही हो गया completely one two three and four and five normal. अब ये वाला कंसेप्ट इसमें क्यों लगा और इसमें क्यों नहीं है, इसका मैं आपको रीजन बताता हूं। देखिए क्या होता है कि इसमें क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी का कंसेप्ट लगता है, तो इन केसेस में जो सी एफ एस सी है इंपैक्ट इसको इंपैक्ट करती है, जो क्रोमियम का केस है, मैं आपको वन लाइनर बता रहा हूं, कभी इस टाइप के क्वेश्चन में पूछने लग जाए। जो क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी का कंसेप्ट है इस, इस केस में इसको इंपैक्ट करता है, जिसकी वजह से ये वाला कंसेप्ट है ना स्टेबल हो जाता है। क्योंकि अगर आप इस टाइप से वन टू थ्री फोर इस तरह से वन टू थ्री करोगे तो ऑब्वियसली अनस्टेबल दिख रहा है, ठीक है। तो लेकिन इस केस में ये क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन का इंपैक्ट इसमें ज्यादा होता है, अनलाइक इन दिस केस, ठीक है। तो फिलहाल इसमें समझ में आ गया होगा आप जितना भी कंसेप्ट है कि एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी टू हाफ की ये वाला तो सही है ही, extra stability to half filled electronic configuration is observed and then incompletely filled electronic configuration, correct, ठीक है। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर वन है is your final answer. I hope guys आपको जो समझाया मैंने समझ लिया होगा आपने, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following compounds show colour due to D D transition. अब देखिए एक चीज ध्यान रखिए, ये जो कलर शो करते हैं they show because of two reasons. एक तो होता है डी डी ट्रांजिशन और दूसरा होता है charge transfer. Okay, charge transfer की वजह से बेसिकली जो लीगेंड है, लीगेंड से मेटल को जो ट्रांसफर होता है, करेक्ट।
अब जनरली जो डी डी ट्रांजिशन है वो किसमें होता है, अगर आपका कॉन्फ़िगरेशन डी वन से डी नाइन है, ओके, और एम एल और एल जो चार्ज ट्रांसफर है वो किस केस में होता है, जब डी जीरो और डी टेन है। बस अब आपको इसमें ये देखना है कि कौन सा क्या शो कर रहा है। सी यू एस ओ फोर को देखिए, डॉट फाइव एस टू है तो एक्वस, अ, जुड़े हुए हैं, इसको तो कंसिडर मत करो। सी यू एस ओ फोर में C U plus two oxidation state में है, ठीक है, तो प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है, तो इसका अगर अगर आप कॉन्फ़िगरेशन करते हो तो ऑब्वियसली थ्री डी नाइन, ठीक है, थ्री डी नाइन यहाँ लाई कर रहा है तो ये कलर शो करता है डी टू चार्ज ट्रांसफर। आगे वाले ऑप्शंस भी देख लेते हैं। K two C R two seven, K two C R two O seven में two plus two C R plus, uh, seven into two fourteen यानी माइनस फोर्टीन, सी आर इसमें हो गया प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट में, plus six oxidation C R मतलब थ्री डी जीरो, ऑब्वियसली ये जीरो यहाँ पर कर रहा है तो चार्ज ट्रांसफर इसमें की वजह से होगा अगर शो करता है एट ऑल, ठीक है। अगेन के टू सी आर ओ फोर अगर आप देखोगे तो इस केस में भी टू के यानी two into, uh, one plus C R minus four two जा एट जीरो, तो सी आर इसमें क्या हो गया again plus six three D zero, तो ये भी वही केस हो गया। एंड के एम एन ओ फोर यानी plus one, uh, plus M N minus eight equals to zero, M N हो गया प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट में, यानी, अ, एम एन प्लस सेवन है तो थ्री डी जीरो, तो अगेन इसमें भी यही हो गया। समझ में आ गया? तो आपका इकलौता जो करेक्ट आंसर है is option number one. Next question देखते हैं। Given below are two statements. Statement one है the four and four F and five F series of elements are placed separately in the periodic table to preserve the principle of classification. Now this is a correct statement. वैसे NCERT से डायरेक्ट स्टेटमेंट भी उठाया हुआ है। अब रीजन मैं बताता हूँ। देखिए जो four F and five F series क्या होती है आपकी लेंथेनाइड्स की एंड है ना एंड एक्टिनाइड्स की, करेक्ट। अब क्या होता है इनको क्या बोलता है आप इनर ट्रांजिशन एलिमेंट्स। तो आप ऑब्वियसली देखा होगा आपने जब पीरियोडिक टेबल होती है उसके अलग आप ये दोनों के दोनों सेपरेट करते हो, लिखते हो। रीजन क्या है देखिए जो आ, मतलब दो तीन रीजन मान लो आपकी और वन वे और द अदर रिलेटेड है एक दूसरे के। पहला है जैसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और उनका जो स्ट्रक्चर होता है कि, आ, पीरियोडिक टेबल को प्रिजर्व करने के लिए, जो ऑब्वियसली इसमें भी बोला है क्लासिफिकेशन का। देखिए क्या होता है four f and five f जो ऑर्बिटल्स होते हैं उसमें इनर ऑर्बिटल्स के इलेक्ट्रॉन्स भरे जाते हैं। अनलाइक जो ये मेन बॉडी है आपकी पीरियोडिक टेबल की, इसमें क्या होता है एस एंड पी ऑर्बिटल्स भरे जाते हैं, आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स भरे जाते हैं इसमें, और इसमें इनर इलेक्ट्रॉन्स भरे जाते हैं। देखिए जब भी आप कोई जनरल फॉर्मूला देखते हो जैसे N S, N minus two F, N minus one D, and N P, ठीक है। अब ये क्या हो गया, N is the number of shell या पीरियड। ओके, सो अब इसमें अगर आप देखोगे जो, अ, four f and five f series है, इसमें आप पहले जब एन एस भर देते हो उसके बाद सबसे पहले ये वाले इलेक्ट्रॉन्स भरे जाते हैं, करेक्ट। अनलाइक इसमें जिसमें आप एन एस के बाद एन पी भरते हो। ओके, सो ये रीजन है कि पहली बात तो इनको सेपरेट रखा गया है ताकि अ-, अगर आप इन एलिमेंट्स को इसमें स्क्वीज कर दोगे ना तो वो जो एक, आ, फ-, आ, जो, आ, कहते हैं ना कि प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग आपने, अ, एलिमेंट्स को ड-, डाला हुआ है वो डिस्टर्ब हो जाएगा। समझ में आया? और again in four F and five five को एक साथ इसलिए रखा गया है क्योंकि इनकी प्रॉपर्टीज लैंथेनाइड एक्टिनाइड्स की मोर और लेस थोड़ी सेम होती है, अनलाइक इस जो मेन बॉडी के जो एलिमेंट्स होते हैं उनके कंपैरिजन में। समझ में आ गया? एंड दैट इज वाई जो आपका स्टेटमेंट वन है इज ट्रू। सेकंड है S block elements can be found in pure form in nature. देखिए गाइस, ये तो जब एस ब्लॉक आप पढ़ते हो तो सबसे पहले यही स्टेटमेंट बताया जाता है कि ये दिस इज इनकरेक्ट स्टेटमेंट, ये कंबाइंड स्टेट में मिलते हैं एनएस जो एस ब्लॉक के एलिमेंट्स होते हैं। एस ब्लॉक एलिमेंट्स क्या होते हैं? Alkali metals and alkaline earth metals. Alkali and alkaline earth metals बहुत ही ज्यादा रिएक्टिव होते हैं ना। फॉर एग्जांपल सोडियम या मैग्नीशियम हो गया, एल्कली हो गया, अल्कलाइन अर्थ मेटल यानी ग्रुप वन एंड ग्रुप टू, ये बहुत ज्यादा रिएक्टिव होते हैं और बहुत ही ईजिली एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देते हैं। ये तो फर्दर एक इलेक्ट्रॉन और लूज कर सकता है बहुत जल्दी, करेक्ट। तो क्योंकि ये बहुत ज्यादा रिएक्टिव है, जनरली ये फ्री स्टेट में नहीं मिलते, they are found in combined state, pure form में नहीं मिलते कि सोडियम मिल गया आपको या मैग्नीशियम मिल गया। ये जनरली मिनरल्स की फॉर्म में मिलते हैं आपको या सॉल्ट्स की फॉर्म में मिलते हैं, जैसे एज अदर कंपाउंड जैसे ऑक्साइड के फॉर्म में मिल जाएँगे, कार्बोनेट्स की फॉर्म में मिल जाएँगे, सल्फेट्स के फॉर्म में मिल जाएँगे। Okay, and that is why this statement is incorrect. So जो आपका ऑप्शन नंबर थ्री है इज योर फाइनल आंसर, यानी statement one is true but statement two is false. Next question देखते हैं। NaCl reacts with concentrated H2SO4 and K2Cr2O7 to give reddish fumes, uh, which react with NaOH to give yellow solution. Okay, and B and C बताने इसमें। देखिए जो ये रिएक्शन है आपकी, ये आपकी क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट है। ओके, जो क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट है is used to test the presence of chloride ions. Okay, तो अगर आपको ये पूरा टेस्ट पता था तो आप आराम से कर सकते थे। ये क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट है, काफी बार पूछा जा चुका है। ओके, तो देखिए मैं आपको सिर्फ क्वेश्चन से रिलेटेड बताता हूँ, आपको ज्यादा पूरा कंप्लीट देखना है तो क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट एक बार NCERT सर्च करना और आपको आराम से मिल जाएगा।
देखिए क्या होता है कि जिस सॉल्ट को भी आप टेस्ट कर रहे हो, तो जैसे सॉल्ट हो गया, तो जितना क्वांटिटी में आपने सॉल्ट लिया उतनी ही क्वांटिटी में इक्वल अमाउंट आप solid K two C R two seven उसमें डाल दो, ठीक है। जब आपने ये डाल दिया, अब इसमें क्या करो, एच टू एस ओ फोर यानी कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर को ऐड कर दो और इस पूरे सॉल्यूशन को आप हीट कर देते हैं। तो इसमें क्या होता है, एक गैस, गैस कह दो या एफरवेसेंस वेपर्स प्रोड्यूस होती है, ठीक है। और उस गैस या वेपर जो प्रोड्यूस हुई है उसको आप अगर NaOH सॉल्यूशन में पास करते हो तो एक येलो कलर का सॉल्यूशन बता रहा हूं, है ना, प्रोड्यूस होता है। आगे के टेस्ट और होते हैं कि इस जो क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट में कि कुछ और चीजें टेस्ट करनी है तो इसको आप दो पार्ट में डिवाइड कर देते हो। एक पार्ट को तो आप फॉर एग्जांपल एसिटिक एसिड और उसमें लेड एसिटेट डाल देते हो, सेकंड पार्ट में अगेन दूसरी रिएक्शंस होती है। तो अभी वहां नहीं जाते, कंफ्यूज हो जाओगे आप। अगर आपको ज्यादा डीप पढ़ना है तो एक बार ये वाला बेसिक पढ़ लेना, इतना समझ में आया। इसकी रिएक्शंस देखते हैं। तो मैंने आपको बताया कि सबसे पहले क्या था, आपने सॉलिड जो भी साल्ट लेना है उसको लिया, यानी सॉल्ट क्या है, फॉर एग्जाम्पल NaCl हो गया, क्लोराइड आयन इसमें ही है। अब इसमें उतना ही K two C R two O seven डाल दो। मैं बैलेंस आउट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि बैलेंसिंग तो आप कर ही लोगे, वैसे इतना इसमें जरूरी नहीं है ऑफ क्वेश्चन के लिए। अब इसके बाद आपने कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर डाल दिया, तो जो रिएक्शंस क्या होती है इसमें, के एच एस ओ फोर बनता है, okay, C R O two C L two बनता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी this is called as chromyl chloride, है ना, ये क्रोमाइल क्लोराइड होता है। एंड ये जो बेसिकली क्या होता है, रेडिश ब्राउन कलर का होता है, ठीक है, reddish brown chromyl chloride plus N A H S O four plus H two O. अब मैंने आगे क्या बताया था कि ये गैस या वेपर्स प्रोड्यूस होती है और जो कि आप NaOH जिसमें टेस्ट करते हो, ठीक है। अब जो ये क्रोमाइल क्लोराइड है ना, बेसिकली ये बहुत ही ज्यादा वॉलेटाइल होता है और जैसे ये बनता है ना, जरा सी भी हीट से है ना, इसकी वेपर्स प्रोड्यूस होना शुरू हो जाती है। तो जो ये इसकी वेपर्स प्रोड्यूस होती है ना C R O two C L two की, तो इसमें आप NaOH डाल देते हो, यानी जैसे C R O two C L two है, इसमें अब आप NaOH डाल देते हो। अब इसमें N A two C R O four बनता है और N A C L plus H two. देखिए ये तो बैलेंसिंग मैं आपको रिएक्शन बता रहा हूँ, लेकिन जब आप इस टाइप के क्वेश्चन करते हो बस आपको मेन मेन कंपोनेंट याद होना चाहिए। आपको ये याद होना चाहिए मैंने ये ऐड किया था तो क्रोमाइल क्लोराइड बना था जो रेडिश का कलर का होता है, क्रोमाइल क्लोराइड NaOH डाल दो तो N A two C R O four बना था जो कि एक येलो कलर का सॉल्यूशन होता है। समझ में आया? देखिए क्या होता है, बहुत बार आपको इसको येलो कलर बोल देंगे, कभी-कभी किसी क्वेश्चन में आपको रेड ऑरेंज कलर का बोल देंगे, तो ये आपको थोड़ा सा अंदाजा लगाना पड़ेगा इसमें, है ना, क्योंकि डिफरेंट बुक्स डिफरेंट सोर्सेज में आप कहीं रेड ऑरेंज देख लोगे, कहीं येलोइश कलर देख लोगे, तो ये वाला है। जैसे इसमें रेडिश ब्राउन होता है, इसमें सिर्फ रेडिश लिखा है, तो इस तरह से समझ में आया।
तो क्या हो गया, जो ये क्रोमाइल क्लोराइड तो हो गया था आपका बी और ये हो गया आपका सी। ओके, सो इसके अकॉर्डिंग जो आपका ऑप्शन नंबर वन है will be your final answer. I hope guys आपको समझ में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Given below are two statements. Statement one है, in the lanthanides the formation of Ce plus four is favoured by its noble gas configuration. Now guys देखिए, वैसे ही NCERT में प्रॉपर थोड़े one liner one liner one liner जो जितने भी दिए ना, आप उसको हमेशा पढ़ें और ध्यान दें, और अगर उसका रीजन नहीं दिया तो उसको रीजन समझें, क्योंकि NCERT से ये चीजें डायरेक्ट उठा लेते हैं। देखिए क्या है, सीई का जो एटॉमिक नंबर होता है 58 है। अब देखिए ये अगेन आपको याद है तो ठीक है, नहीं तो आपको दिक्कत हो जाएगी। तो अब इसका एटॉमिक नंबर आउटर मोस्ट शेल का क्या होता है, four f one five d one six s two. So C E three plus क्या हो जाएगा, four f one five d zero and six s zero. And again C E four plus आप देखते हो तो फोर एफ जीरो हो गया, यानी जो नोबल गैस है यहाँ पे बेसिकली क्या होती है इधर, जीनोन। तो इसमें क्या हो जाएगा, जीनोन और four f zero five d zero six s zero. तो पहली बात तो ये तो समझ में आ गई कि the formation of C E plus four है, क्योंकि वो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन का आ गया सिर्फ जीनोन का, और क्योंकि इसमें फोर एस वन है तो ये इजीली इलेक्ट्रॉन निकाल कर निकाल ले, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद इसका नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन बन रहा है। ये तो बहुत बेसिक चीज हो गई है ना। मेन है पॉइंट सेकंड, ये तो समझ में आ गया आपको कि ये स्टेटमेंट जो वन है इज करेक्ट। अब जो स्टेटमेंट टू है, अब इसको समझें। इसमें ये कह रहा है C E plus four is a strong oxidant reverting to the common plus three state. ये कह रहा है, ठीक है, आपने ये तो कह दिया कि C E थ्री प्लस से सी ई फोर प्लस ये नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन है, ये मोर स्टेबल है, तो इसका मतलब कायदे से सी थ्री प्लस से सी फोर प्लस इजी होना चाहिए और ये जो सी प्लस फोर से ये टफ होना चाहिए। लेकिन इस केस में सी ई थ्री प्लस के केस में क्या होता है, ये बहुत इजीली एक इलेक्ट्रॉन ले लेता है, ऐड कर लेता है और again revert back to C three plus में हो जाता है। इनफैक्ट अगर ये नोबल गैस में था उस केस में भी ये बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, यानी इलेक्ट्रॉन दूसरे को खींच लेगा, खुद का रिडक्शन करा लेगा और एक सी थ्री प्लस में आ जाएगा। वो इसलिए है, देखिए आपने अगर इसके ऑब्वियसली जो आ, इसमें plus four noble gas configuration है, लेकिन इस केस में क्या होता है, बिकॉज जो लेंथेनाइड्स हैं, वे जो लेंथेनाइड एलिमेंट्स होते हैं वे जनरली वे प्रिफर करते हैं कि या तो उसमें जो एफ सेल है उसमें अगर या तो फुल हो या पार्शियली फिल्ड हो, एटलीस्ट एक दो इलेक्ट्रॉन्स भी अगर हैं उसमें, तो उस केस में वो ज्यादा प्रीफर करता है उसको, समझ में? तो उस वजह से क्या होता है कि क्योंकि सी ई थ्री प्लस में आपने देखा कि जो फोर एफ है, ये एफ था गाइस, फोर एफ था, इसमें एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, लेकिन सी फोर प्लस के इसमें एक भी इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट नहीं है। तो इस वजह से क्या होता है कि ये इसको ज्यादा थोड़ा सा इस केस में, सीई के केस में ही बता रहा हूँ, ये थोड़ा ज्यादा प्रीफर कर लेता है इसको, और दैट इज वाई ये अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ना कि reducing agent. So statement 2 भी करेक्ट है, इसका मतलब जो option number 2 is your final answer. Next question देखते हैं। Choose the correct option having all the elements with D10 electronic configuration from the following. Now guys, इसमें मैंने एक ट्रिक अपलोड की हुई है, Avesh Chemistry इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन या electronic configuration Avesh Chemistry search करेंगे तो आपको ट्रिक मिल जाएँगे, बहुत ईजिली आप ड्रॉ कर लेंगे। ये मैं मान के चला हूँ, देखिए इसमें सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को ही ड्रॉ करना है आपको, वन बाई वन देख लीजिए, और जिसका जो अगर एक भी ऑप्शन में अगर डी टेन नहीं आ रहा है तो उसको काट दो, उसके आगे को मत देखो। जैसे मैं अगर कोबाल्ट 27 को देखता हूँ, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाता है, A R three D seven four S two, तो थ्री डी सेवन आ रहा है, डी टेन तो नहीं आ रहा है, तो ये नहीं है तो मैं पूरा ही काट दूँगा, समझ में? तो इस, इस तरह से आपको देखना है। तो सिमिलरली अगर कॉपर को देखते हो आप, कॉपर का 29 है तो इसमें क्या हो जाएगा, ए आर मैं लिख लेता हूँ four S one three D ten. Copper का एक एक्सेप्शन होता है पता आपको, तो थ्री डी टेन एक्सेप्शन क्यों, क्योंकि ideally four S two three D nine होना चाहिए, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन इसको स्टेबल करने के लिए चाहिए होता है तो एस से खींच लेता है ना, तो थ्री डी टेन है, तो ये तो हो गया। सिमिलरली जिंक का देखोगे तो फोर एस टू, इसका भी थ्री डी टेन हो जाता है। कैडमियम का देखोगे तो five S two four D ten हो जाता है इसका भी। सिमिलरली इस ए जी का देखोगे तो इसका भी five S one four D ten हो जाता है। तो सब में डी टेन डी टेन है, this will be your final answer. तो बाकी को अगर आपको टेस्ट करना है देख लीजिए इसको, ठीक है, बस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ड्रॉ करना है, अगर एक भी मिस हो रहा है तो उसको छोड़ दो। Okay guys, so I hope guys आपको जो क्वेश्चन है समझ में आए होंगे। बाकी के पार्ट जो क्वेश्चन है सेकंड एंड थ्री पार्ट में मैं फाइनल अपलोड कर दूँगा। Thank you, bye.